लोटस आयर्वदर इंडिया में आपका फिर्चे स्वागत है मैं हो उत्पल्च वादरे आज हम बात करेंगे पेग्नेंसी में बहुत ज्यादा पैदल चलने के नुक्सा तो आई शुरू करते हैं आज के विडियो पेग्नेंसी में बॉक करना बहुत अच्छा होता है इससे पेग्नेंट महिला की सेहत को कई तरह के फाइदे मिलते हैं हर पेग्नेंट महिला को बॉक करना जरूर चाहिए फिर चाहें पेग्नेंसी की पहली तिमाई हो दूसरी हो या फिर तीसरी हो पेग्नेंसी के दौरान किसी भी तिमाई में बॉक करने से पेल्विक एरिया खुलत होता है और महिला की बॉड़ी एक्टिव रहती है कि बॉक करने की बज़े से ब्लेट फिलो भेतर होता है रोजाना 30 मिनट एक्सराइज या बॉक करने से सरी को बहुत फायदे मिलते हैं मास्पेश्य खुलती हैं और फिल गूट हार्मोन भी रिलीज होता है इस तरह देखा जाए तो गर्वती महिलाओं के लिए बॉक करना बहुत लापकारी होता है लेकिन निहाए सबाल लुड़ता है कि क्या गर्वावस्ता में बहुत ज्यादा पैदल जलना फाhrade prevention है या फिर यिससे महिलाओं को कोई नुक्सान भी हो सकता है तो गर्वावस्ता में बहुत ज्यादा पैदल चलने से नुक्सान हो सकता है हलंकि सही है कि पेडिय उन्यों में महिलाओं को पैदल भी मिलता है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि महिला ओबर बॉक करें आपको बता दें कि हर प्रेंगेंट महिला को अपनी पहली दूसरी यो तीसरी तिमाई के दौरान बॉक करना चाहिए अगर आप पहली तिमाई में रोजाना सप्ता की पास दिन 30-35 मिनट की बॉक कर सकते हैं दूसरी तिमाई में Energy बॉक स्वास्त के लिए अच्छी मानी जाती है लेकिन इससे ज्यादा बॉक करने से के स्वास्त को नुक्सान हो सकता है मास्पेस यहां प्रभावित होती हैं और हड्डियों पर भी दबाव बन सकता है कि प्रेग्नेंसी में बहुत ज्यादा बॉक करने के नुक्सान पेगनेशी में बहुत ज़्यादे करने से मैला ठकान से भर सकती है वर वाक करनी की बज़ें से पेलविक एरिया पर दबाव बन सकता है और दर्ड़ भर सकता है पेगनेशी में उबर वख करने से थाईच और पैरों के तल्वा का दर्द बाढ़ सकता है प्रेगनेंशी में ओबर बॉप के करणर प्रेगनेंसी में ओबर वक करने के फाइदें पेगनेंसी में बॉक करने से कि शरीर में लचीला पनाता है मूट फ्रेश रहता है और पूरा देन पेट मेद्ट महला एनर्जटिक फील पूरती है वाग करने के वज़े से बिलट प्रिशर को कंट्रोल रखने में मदद मिलती है पेगनेंसी में बॉक करने से कब्ज पेट दर्द के लक्षुनों में कमी आती है तो यह था हमारा आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जुरूर बताएं धन्यवार